तो आज मैंने आपे MIUI 12 के अंदर एक नया प्राब्लेम देखा, सबसे पहले प्राब्लेम के उपर बात करते हैं और उसके बाद इसके सोलिशन के उपर बात करेंगे तो जैसे मैं अपने फोन का जो कैमरा, डिफॉल्ट कैमरा अप्लिकेशन है उसे ओपन करते हैं पर कुड नॉट एक्सेस, HD गार्ड इस तरीके का मैंने एरर देखा और इसके बाद मैं डिफॉल्ट कैमरा अप्लिकेशन से कोई भी फोटो, वीडियो नहीं क्लिक कर पा रहा था लेकिन जैसे मैं GQM यह फिद दूसरे कैमरा का अप्लिकेशन को ओपन कर रहा था तो आसानी से ओपन हो रहा था और फोटो, वीडियो भी क्लिक हो रहा था तो इस प्राब्लम का यहाँ पर सॉलिशन क्या है तो इसके बाद जब मैंने अपने फोन को रिस्टार्ट किया तो इसके बाद भी इस प्राब्लम का सॉलिशन नहीं गया और इसके बाद finally जब मैं अपने storage के उपर जाके चक किया तो तब मैं यहाँ पे दिखा कि 116GB यहाँ पे occupied हो चुका था और इसके बाद simply मैंने कुछ files बगरा को delete किया और इसके बाद finally मेरा जो storage है वो यहाँ पे थोड़ा सा increase हो गया और इसके बाद finally मैं जो camera application है default camera application उसका मैं यहाँ पे आसानी से इस्तमल भी कर पा रहा हूँ और photos, videos भी ले पा रहा हूँ तो इसका simply solution यही है कि अगर अपकी phone में एक limit तक storage full हो जाता है तो then आप लोग को इस तरह के का error देखने को मिल जाएगा तो simply आप लोग को इस किस में यही करना है कि कुछ files बगरा जो भी unwanted files बगरा आपकी phone में पढ़े हुए है उसे simply आप लोग delete कीजिए और इसके बाद इस तरह के का problem आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा तो कैसा लगा आप लोग को यह छोड़ा सा वीडियो आप नीचे मुझे कमें लेकर के बता सकते हो इस तरह के का और भी interesting वीडियो आगे देखने के लिए आप चैनल को भी subscribe कर लेजेगा आप लोग का बहुत बहुत सुक्रेश वीडियो को देखने के लिए थैंक यू